स्टूडेंट स्टूडेंट हमने अपनी अर्लियर वीडियो में पढ़ा कि किस तरीके से नाइनटीन सेंचुरी में जो इंडियन वीवर्स थे उनके सामने बहुत सारी परेशानियाँ आने लगी, उनको सर्वाइव करना भी बहुत मुश्किल हो गया, ठीक है। आज हम पढ़ेंगे कि जब नाइनटीन सेंचुरी में इंडिया में फैक्ट्रीज़ आई तो किस तरीके की चेंजेस आए और किस तरीके से सबसे पहले जो फैक्ट्रीज़ आनी शुरू हुई तब कैसे वो आई, ठीक है। तो सबसे पहले जो कॉटन मिल थी वो कहाँ पर लगाई गई? बॉम्बे में सबसे पहले कॉटन मिल लगाई गई 1854 में और उसके उसमें उसके टू ईयर के बाद ही वहाँ पर उसका प्रोडक्शन होने लगा था, ठीक है। यानी दो साल के बाद प्रोडक्शन स्टार्ट हुआ था, 1854 में वो लगाई गई थी। 1862 में यहाँ वहाँ ऐसी फोर जो है मिल लग गई थी जिनमें से 94,000 जो थी वो कितनी थी स्पिंडल और two two thousand one one hundred fifty जो थी वो लूम्स थी, ठीक है। उसी टाइम में बंगाल में भी बहुत सारी जो जूट की मिल लगाई जाने लगी थी और वहाँ पर देश की सबसे पहली जूट मिल 1855 में और दूसरी उसके सात साल के बाद 1862 में स्टार्ट हुई। यानी सबसे पहले जूट मिल कब लगाई गई थी? 1855 में, और दूसरी कब लगाई गई थी? यानी सात साल के बाद उसके 62 में। और नॉर्थ में एंग्लिन मिल जो थी 1860 के सेंचुरी में कानपुर में लगाई गई थी और इसके बाद एक वर्ष के बाद अहमदाबाद में पहली कपड़ा मिल भी स्टार्ट हो गई थी, ठीक है। यानी 18 अगर हम 1860 60 के बाद यानी 61 में अहमदाबाद में पहली कपड़ा मिल भी स्टार्ट हो गई थी। 1874 में मद्रास में भी पहली जो स्पिनिंग थी और वीविंग की जो मिल्स थी वो मद्रास में वहाँ पर खुल गई थी और उन्होंने अपना प्रोडक्शन भी स्टार्ट कर दिया था। But who set up the industries, ये कौन लोग थे जिन्होंने इन इंडस्ट्रीज़ को uh, लगाना स्टार्ट किया था और इनके पास पैसा कहाँ से आ रहा था और ये जो मिल थी इन मिलों में काम करने के वाले मजदूर कौन थे, यानी लोग काम करते थे वो कौन थे, ये आगे हम इस चैप्टर में ही पढ़ेंगे, इस पार्ट में पढ़ेंगे। द अर्ली इंटरप्रेनर्स यानी जो सबसे पहले उद्यमी थे वो कौन-कौन से थे, जो आ, हमारे देश के अलग-अलग भागों में तरह-तरह की जो आ, लोग, अलग-अलग तरह के लोग जो थे जो इंडस्ट्रीज लगा रहे थे, तो उन्हीं के बारे में अब हम देखते हैं कि वो कौन लोग थे। सबसे पहले तो बहुत सारे जितने भी बिजनेस ग्रुप थे उनका जो हिस्ट्री है वो हमें चीन के साथ व्यापार करने के समय से ही पता चलता रहा, यानी उनका जो ट्रेड था वो चाइना के साथ था। From the late eighteen eighteen century as we have read in the our your book last year, आपने लास्ट ईयर बुक में पढ़ा है कि एटीन सेंचुरी के लास्ट में जो अंग्रेज़ थे उन्होंने भारत, भारत का जो अफीम था वो चीन, चीन को एक्सपोर्ट करने लगे थे और उसके बदले में वो चीन से क्या खरीदते थे, चाय खरीदते थे। जो चाय कहाँ जाती थी, इंग्लैंड जाती थी, ठीक है। यानी इंडिया का जो अफीम था वो चाइना में जाता था और चाइना से वो चाय खरीद कर इंग्लैंड भेजते थे। इस, ये जो व्यापार था, ये जो ट्रेड था, इसमें बहुत सारे जितने भी इंडियन जो ट्रेडर्स थे, ठीक है, वो कैसे सहायक के रूप में पहुँच गए थे, यानी उनका हेल्पर बन गए थे और वे पैसा भी उनको बहुत ज़्यादा उनको उपलब्ध कराते थे, उनको पैसा देते थे। और ये सुनिश्चित करते थे कि जो माल है वो माल जहाज़ों में लाद कर उन्हें करते थे, ठीक है, यानी वो यही देखते थे कि माल जो है उनका वो जा रहा है या नहीं जा रहा है, ठीक है। ये सब कौन थे? जो इंडियन जो ट्रेडर्स थे, वही ये सब काम करते थे। जो व्यापार था, व्यापार से जो उन्हें पैसा कमाने के बाद उनसे बहुत सारे जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे, उन्होंने भारत में अपनी खुद की जो इंडस्ट्रियल है, जो औद्योगिक इकाई स्थापित वो लगाना चाहते थे। तो इसलिए बंगाल में जो द्वारका नाथ टैगोर थे, उन्होंने चीन के साथ ट्रेड करके बहुत सारा पैसा कमाया और उससे वो इन उद्योगों में क्या करने लगे, वो इसमें निवेश करने लगे, ठीक है। यानी उन्होंने इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दिया इस तरह के उद्योग में। और उन्होंने 1830 से लेकर 40 के बीच में उन्होंने छः जॉइंट जो कंपनी लगाई, लगानी, जॉइंट स्टॉक कंपनी लगानी शुरू कर दी। यानी ये देखिए 1830 से लेकर 40 तक में उन्होंने छः कंपनी लगाई और 40 के जो सेंचुरी में जब फोर्टीन एटीन फोर्टी की जो सेंचुरी है उसमें बहुत सारे जो हमारे इंटरप्राइजेस में बहुत सारे क्राइसिस आए और उन क्राइसिस में दूसरों के साथ टैगोर ने व्यापार करके वो और वो व्यापार करने लगे। लेकिन नाइनटीन सेंचुरी में चीन के साथ जब उन्होंने व्यापार करना शुरू किया तो बहुत सारे जितने भी ट्रेडर्स थे वो सफल उद्योगपति भी सिद्ध हुए, ठीक है। यानी अब वो बहुत ज़्यादा सफल हो गए थे। जैसे हमने अभी देखा कि एटीन फोर्टीज़ में जब बहुत सारा ट्रेड जो क्राइसिस आए, उस क्राइसिस में जो द्वारकानाथ थे और यानी टैगोर जो थे, द्वारकानाथ टैगोर, उनका भी जो उद्यम था वो भी बिल्कुल ख़त्म हो गया था। लेकिन नाइनटीन सेंचुरी के में चीन के साथ जब व्यापार करने वाले बहुत सारे जो व्यापारी थे वो भी अपने एक बहुत ही अच्छे उद्योगपति सिद्ध हुए, यानी उन्होंने भी बहुत अच्छे से व्यापार किया। Bombay Paris like Din Dinshaw Petit and Jamshedji Nusserwanji Tata जैसे बहुत सारे पारसी जो थे, ये लोग भी चीन के साथ, चीन को एक्सपोर्ट करके और बहुत ही आंशिक रूप से इंग्लैंड से जो है रॉ कॉटन का जो है उसको एक्सपोर्ट करते थे और उससे बहुत सारा उन्होंने पैसा कमा लिया था। लेकिन नाइनटीन सेवेंटी में कलकत्ता में देश में पहली जूट मिल लगाने, लगाई गई और उसमें सबसे पहले जूट मिल लगाने वाले मारवाड़ी जो थे वो थे सेठ हुकुमचंद, ठीक है। और उन्होंने भी चीन के साथ व्यापार करना शुरू कर दिया। यानी अब देखिए नाइनटीन सेवनटीन में कलकत्ता में मारवाड़ी जो व्यवसायी थे सेठ हुकमचंद, वो हुकमचंद वो पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने पहले ऐसे मारवाड़ी व्यक्ति थे जिन्होंने कलकत्ता में जूट मिल लगाई और उन्होंने उस, उसके बाद चीन में भी अपने व्यापार करना शुरू कर दिया। और यही काम वो बहुत बड़े प्रसिद्ध जो बहुत फ़ेमस जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, यानी जी डी बिरला, उनके पिता और उनके दादाजी ने भी किया। यानी जी डी बिरला जो है, उनके फादर भी और उनके ग्रैंडफादर भी इस तरह का ही वर्क करते थे। Capital was accumulated through other trade network लेकिन जो पूंजी थी, वो इकट्ठा करने के लिए बहुत सारे ट्रेड नेटवर्क जो है, उनसे हेल्प लिया गया। मद्रास में बहुत सारे जो सौदागर थे, यानी जो ट्रेडर्स थे, वो ब्रह्मा बर्मा से व्यापार करते थे और जबकि कुछ जो थे वो मिडल ईस्ट और ईस्ट अफ्रीका से करते थे। बेटा बर्मा मतलब आज जो आपका म्यांमार है, उसका पूरा ओल्ड नेम जो है वो बर्मा था, ठीक है? और अब उसको म्यांमार के नाम से जानते हैं। There were yet other commercial group और यहाँ पर क्या थे, इसके अतिरिक्त भी बहुत सारे अलग अलग कमर्शियल ग्रुप्स थे और वो भी लेकिन वे क्या करते थे, वे भी के साथ व्यापार से जुड़े हुए थे, सीधे विदेशों के साथ व्यापार करते थे। वे भारत में व्यवसाय करते थे, ठीक है, सॉरी यानी वो क्या था, विदेशों से व्यापार नहीं करते थे और वो किससे डायरेक्ट किससे व्यापार करते थे, इंडिया इंडिया से। वे एक जगह से दूसरी जगह माल ले जाते थे और उसके बाद क्या करते थे, वो अपना जो पैसा था वो पैसा ब्याज पर चलाते थे और एक शहर से दूसरे शहर में पैसे को पहुंचाते थे और जो बहुत सारे व्यापारियों को पैसा भी दे देते थे, ठीक है। यानी वो क्या करते थे कि जब एक जगह से दूसरी जगह माल लेकर जाते थे, वहाँ से जो उनको अर्निंग होती थी उससे वो बहुत सारा पैसे को ब्याज पर दे देते थे और वो व्यापारी को भी दे देते थे। जब ये जो उद्योग थे, इन उद्योगों में जो ये इन्वेस्टमेंट की जो अपॉर्चुनिटी थी तो उनमें बहुत सारे लोगों ने अपनी फैक्ट्री लगा ली थी। यानी जब उद्योग में इन्वेस्टमेंट होने लगा तो बहुत सारे लोगों ने अपनी फैक्ट्री लगा दी। जैसे भारत के जो व्यापार था वो औपनिवेशिक प्रभुत्व बढ़ गया। यानी जैसे भारतीय व्यापार पर जो कॉलोनियल था, कॉलोनियल कंट्रोल जो था वो बहुत ज़्यादा टाइट था। वैसे वैसे जो इंडियन ट्रेडर्स थे, मर्चेंट जो थे, उनके लिए भी बहुत सारी जो है कंडीशन जो थी वो कम होती जा रही थी। यानी जैसे जैसे अंग्रेज़ों का इंडिया पर कंट्रोल होता गया, ठीक है, ऐसे ऐसे हम जितने भी अपॉर्चुनिटी मिल रही थी इन लोगों को, जो ट्रेडर्स थे उनके लिए भी वो सारी अपॉर्चुनिटी कम होती जा रही थी। उन्हें अपना तैयार माल कहाँ भेजना पड़ता था, बेचने के लिए, यूरोप में बेचने के लिए रोक दिया गया। जैसा कि हमने अपने लास्ट वीडियो में पढ़ा कि बेटा जो यूरोप के मर्चेंट मर्चेंट थे, टेक्सटाइल इंडस्ट्री के जो ओनर्स थे, उन्होंने वहाँ पर वहाँ की जो पार्लियामेंट है क्राउन से उनसे मना कर दिया था कि यहाँ पर कोई भी किसी भी तरह का इंडियन माल जो है वो नहीं आएगा, ठीक है। तो बैन कर दिया गया था इंडियन माल को। तो इस तरीके से क्या था, अब जो यहाँ पर जो माल था, यहाँ के जो ट्रेडर्स थे, जब वो तैयार माल यूरोप में बेचने से उनको रोक दिया गया। अब वे मुख्य रूप से कच्चे माल यानी जो रॉ रॉ मटेरियल था और जो अनाज था, ठीक है, अनाज या कच्ची जो रॉ अफीम कॉटन होती थी या अफीम होती थी, गेहूँ होती थी या जो नील का एक्सपोर्ट ही कर सकते थे, यानी वो अपना जो है फिनिश गुड्स नहीं बेच सकते थे, सिर्फ रॉ मटेरियल को ही वो वहाँ पर या फूड जो ग्रेन्स होता था उसको ही बेचते थे। They were also gradually edged out the shipping business, और इस तरीके से धीरे धीरे उन्हें जो शिपिंग बिजनेस था उससे भी बाहर कर दिया गया। Till the first world war, जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर तक या यूरोपीय जितने भी एजेंसीज थी वो भारत के उद्योग में बहुत बड़े एरिया पर अपना कंट्रोल करती थी। उनमें इनमें Bird Higgins and company, Andrew Yule और जॉर्डिन स्किनर एंड कंपनी सबसे बड़ी कंपनी थी। ये एजेंसियां क्या करती थी, ये एजेंसियां पूंजी जुटाती थी, यानी सबसे पैसा इकट्ठा करती थी और उसको कलेक्टिवली जो है जो कंप उद्यम जो लगाए जाते थे उनको उन कंपनियों में लगाती थी और उनका जो सब कुछ मेंटेनेंस वगैरह उनका सारा जितना भी एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था वो सब वही देखती थी। जितने भी ज़्यादातर अगर हम बातों में देखें तो भारतीय जो थे वो क्या करते थे, वो फाइनेंसर जो इंडियन फाइनेंसर थे वो सिर्फ पूंजी उनको देते थे, जबकि जितना निवेश जो होता था और जो व्यवसाय भी होता था उससे संबंधित फैसले सारे कौन लेती थी, यूरोपियन एजेंसीज लेती थी। यानी सिर्फ पैसा इंडियंस का था, बाकी सारे फैसले यूरोपियन एजेंसीज ही लेती थी। जितने भी यूरोपीय जो हमारे ट्रेडर्स थे या जो यूरोपीय बिजनेसमैन जो थे वो अपने आ, सारे वाणिज्य जो थे उन्होंने जो चैम्बर्स बनाए हुए थे, ठीक है, जिनमें जितने भी इंडियन जो व्यवसायी थे उनको शामिल नहीं किया गया था। यानी जो यूरोपियन मर्चेंट ने अपने चैम्बर्स बना लिए थे, जो अपने संगठन बना लिए थे, उसमें इंडियन जो बिजनेसमैन थे उनको आना की परमिशन नहीं थी। अब है ये जो इंडस्ट्रीज़ लगाई गई, इन इंडस्ट्रीज़ में वर्कर कहाँ से आते थे, ठीक, जब फैक्ट्रियाँ होंगी तो उसके लिए वर्कर भी चाहिए होंगे, ठीक है। With the expansion of factories these demand increase, जैसे जैसे फैक्ट्रियों का विस्तार हुआ वैसे वैसे वर्कर्स की डिमांड भी इंक्रीज होने लगी। 1901 में इंडियन फैक्ट्रीज में फाइव लाख एट्टी फोर थाउजेंड मजदूर काम करते थे, लेकिन जो नाइनटीन फोर्टी सिक्स तक ये संख्या बढ़कर कितनी हो गई, twenty four lakh thirty six thousand हो गई। लेकिन इतने सारे मजदूर कहाँ से आए?
ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि फैक्ट्रीज जो लगाई गई, फैक्ट्रीज के साथ साथ ये मजदूर कहाँ से आए? ये सारे मजदूर आसपास के एरिया से आए। जैसा हम पढ़ चुके हैं बेटा लास्ट वीडियो में कि हमने जो मजदूर थे वो गांव से शहर की तरफ आते थे जब उन्हें काम की तलाश होती थी, ठीक है। तो इस तरीके से जितने भी जो इंडस्ट्रियल रीजन थे उनके आसपास के जितने भी जो इलाके थे, डिस्ट्रिक्ट थे, वहाँ से मजदूर आते थे। जिन किसान, ठीक है, जो किसान या आर्टिशियन जो थे, आर्टिशियन को गांव में काम नहीं मिलता था, वो भी इन इंडस्ट्रीज़ की तरफ, इंडस्ट्रियल सेंटर की तरफ काम की तलाश में आते थे। 1911 में जो बॉम्बे में सूती कपड़े की जो उद्योग में काम करने वाले फिफ्टी परसेंट जो मजदूर थे वो आसपास के यानी रत्नागिरी ज़िले से आए थे, ठीक है, यानी फिफ्टी परसेंट पास से ही आ गए थे। कानपुर की मिल में काम करने वाले ज़्यादातर लोग कानपुर ज़िले के ही गांव से आते थे। मिल मजदूर जो थे वो बीच बीच में क्या करते थे, अपने गांव चले जाते थे और वहाँ पर फसल की कटाई या त्यौहार के फसल फसल की कटाई करने पर या त्योहारों के समय गांव लौट कर चले जाते थे। जब उनको गांव में काम होता था, जो मिल मजदूर होते थे वो तो गांव चले जाते थे, जैसे फेस्टिवल सीजन्स है या फिर वो कटाई का काम होता है, उसके बाद वो वापस इन फैक्ट्रीज़ में काम करने के लिए आ जाते थे। बाद में जब नए आ, कामों की खबर फैल गई तो दूर दूर तक बहुत सारे लोग आने लगे। धीरे धीरे पता चलने लगा कि एम्प्लॉयमेंट जो है वो बढ़ने लगा है, तो बहुत सारे लोग दूर से भी आने लगे। उदाहरण के लिए जैसे आ, जो यूनाइटेड प्रोविंस है, संयुक्त प्रांत जो थे, वहाँ के लोग बॉम्बे से कपड़ा मिलों और कलकत्ता से जूट मिलों में काम करने के लिए पहुँच रहे थे, ठीक है, यानी उस टाइम में बॉम्बे और कलकत्ता में जो मिलें थी वहाँ पर काम करने के लिए लोग पहुँचने लगे थे। अब नौकरी मिलना लोगों को बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो गया था। हालांकि जो मिलों की संख्या है वो बढ़ती जा रही थी, लेकिन मज़दूरों की मांग भी बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी। लेकिन जो है, जो लोगों को एम्प्लॉयमेंट चाहने वालों की संख्या रोज़गार के मुकाबले में हमेशा ही ज़्यादा रहती है, तो इसलिए लोगों को क्या है, यानी मज़दूर ज़्यादा हो रहे थे, उनके लिए एम्प्लॉयमेंट, उनके लिए जॉब जो है वो कम हो रही थी। मिलों में जाना भी मना था, ठीक है। Entry into the mills were also restricted. Industrialist usually employed jobber to get new recruits. और हमेशा जो है, जो उद्योगपति होते थे वो नए मजदूरों की भर्ती के लिए एक जॉबर रखते थे। जॉबर क्या होता था? जॉबर यानी जॉबर कोई पुराना और जो विश्वास करने योग्य कर्मचारी होता था, ठीक है। तो इस तरीके से उस व्यक्ति को ही वो रख लेते थे। वो अपने गांव से लोगों को लाता था, उन्हें काम का भरोसा देता था और शहर में जमने में मदद भी करता था। यानी किसी जान पहचान वाले व्यक्ति को ही जॉब ईजिली मिल जाती थी और वो उनको ज़रूरत पड़ने पर उनको पैसे भी दे देता था, ठीक है। यानी ये जॉबर का वर्क होता था। इस प्रकार जॉबर बहुत ज़्यादा पावरफुल और बहुत ज़्यादा मजबूत व्यक्ति बन गया था, यानी वो बहुत ही ज़्यादा के पास सारी अथॉरिटी और पावर हो गई थी। He began demanding money and gifts for favour and controlling his lives of workers. अब उसने क्या करना शुरू कर दिया, उसने डिमांड करनी शुरू कर दी धीरे धीरे कि वो जो मज़दूरों की मदद के मदद के बदले में उनसे पैसे या गिफ्ट मांगने लगा था और उसने मज़दूरों की ज़िंदगी के ऊपर पूरी तरीके से कंट्रोल करके रख लिया था। The number of factory worker increase over time. धीरे उस समय में जो फैक्ट्री वर्कर्स थे उनकी संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी थी। लेकिन जो कुल जितने भी हम देखेंगे कि जितने भी औद्योगिक श्रम शक्ति है उनमें उनका अनुपात हमेशा कम ही रहता है, ठीक है। इंडस्ट्रियल जो वर्कफोर्स थी उनका हमेशा प्रोपोर्शन टोटल इंडस्ट्रियल फोर्स के मुकाबले बहुत कम ही रहता है। आप यहाँ देख सकते हैं कि किस तरीके से जो अहमदाबाद की मिल में है वहाँ पर औरतें भी काम में लगी हुई हैं और औरतें जो है मुख्य किस तरह का काम देखती थी, वो कताई के का ही काम देखती थी। Okay student, rest part of this chapter we will read on next.